आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पे ऐसे ही वीडियो आते रहेंगे और साथ में बेल आइकन घंटी।
बाबा रामदेवजी द्वारा पांच पीरों को चमत्कार। बाबा रामदेवजी की ख्याति भारत में काफ़ी ज़्यादा थी। लोग इन्हें काफ़ी ज़्यादा मानते थे। इस बात की सूचना मक्का में बैठे मुस्लिम मौलवियों को दी गई और उन्हें कहा गया कि भारत में आपसे भी बड़ा एक पीर पैदा हुआ है जो बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी है। इस बात की जांच करने के लिए मक्का से पांच पीर रामदेवरा के लिए रवाना हो गए। जब यह पीर रामदेवरा से 12 किलोमीटर दूर थे तब इन्होंने एक एक व्यक्ति को अपना घोड़ा चराते हुए देखा तो उन्होंने कहा कि हमें रामदेवरा जाना है, कौन सा रास्ता है? तब बाबा रामदेवजी ने उन्हें रास्ता बताया और पूछा कि आपको रामदेवरा में क्या काम है? तो उन्होंने कहा कि हमें रामदेव जी महाराज से मिलना है। तब रामदेव जी महाराज ने कहा, मैं ही रामदेव हूँ। तो उन पीरों को विश्वास नहीं हुआ, लेकिन जब बाद में बाबा रामदेवजी महाराज ने उन्हें थोड़ा विश्राम करने के लिए बोला तो पीरों ने बोला कि हमारे लिए आसन नहीं है। तो बाबा रामदेवजी ने अपने चमत्कार से उनके लिए बैठने की व्यवस्था की और उसके बाद पीरों को भोजन के लिए बोला, लेकिन पीरों ने भोजन करने से मना कर दिया और कहा कि हमारे कटोरे मक्का में ही रह गए, हम हमारे कटोरे के बिना भोजन नहीं करते हैं। तब बाबा रामदेवजी ने अपने एक हाथ को मक्का की तरह करके चमत्कार से पांच पीरों के कटोरे ला दिए। देखकर पीर काफ़ी अचंभित हो गए। जब उन्होंने अपने वही कटोरे देखे तब उन्होंने बाबा रामदेवजी को एक पदवी दी कि आप पीरों के पीर है। इसलिए आज कई लोग बाबा रामदेवजी को रामसा पीर के नाम से भी जानते हैं और मुसलमान भी बाबा राम महाराज को इसी कारण से पूजते हैं। यहाँ पर बाबा रामदेवजी महाराज ने पांच पीरों को चमत्कार दिया था। वह जगह आज भी रामदेवरा से मात्र 12 किलोमीटर दूर पंच पीपली नाम से स्थित है, जहाँ पर आपको आज भी वहाँ वह स्थान देखने को मिल जाएगा जहाँ पर बाबा रामदेवजी ने उन्हें भोजन करवाया था। जय बाबा रामदेव की जय हो।